दोस्तों, आज का कोश्चन हमार पास है, कोश्चन नमबर 85, यह हमार पास CSR 52022 का कोश्चन है, कोश्चन कहा रहा है, diffused hydrogen gas within a galaxy may be allowed to follow a max failure distribution at a temperature 10 to the power 6, वो कहा रहा है जो galaxy होती है न, galaxy हम भली बात ही जानते क्या होता है, ठीक है, उनमें क्या diffused hydrogen gas है, यह galaxies है, इतमें क्या diffused hydrogen gas है, और उनका temperature कितना है, 10 to the power 6 Kelvin, वो गया है, while the temperature appropriate for hydrogen gas in intergalactic space, यह तो galaxy होगा, और जो intergalactic space है, जो galaxies के बीच का जो space है, उनके बीच में temperature कितना है, 10 to the power 4 Kelvin, ठीक है, और ratio पूच रहा है, thermal broadening का, thermal broadening का मतलब क्या होता है, doppler broadening से होता है, ठीक है, thermal broadening और Doppler broadening का ratio पूच रहा है, वो सोरी, thermal broadening और Doppler broadening यह की होता है, वो गहरा है, जो galactic case में broadening होई है, जो spectral line galaxy से आई है, और जो spectral line intergalactic space से आई है, उनका ratio पूच रहा है, ठीक है न, hydrogen atom का, लाइन कोंसी spectral line है, लाइमन alpha line है, समझ मागी बात, तो बहुत जादा आसान है, यह दिया आपको ध्यान हो, हम भली बाती जानते हैं, हमारे पास जो, क्या होता है, thermal broadening होती है, हमारे पास, क्या होता है, 7.16 into 10 to the power minus 7, frequency, योगा temperature, और योगा molecular mass, जहां पर temperature किसे में होता है, Kelvin में होता है, ठीक है, और हमारे पास यह क्या है, mass है, यह atomic mass है, जो gram पर mole में होता है, यह हमारे पास formula होता है, किसका होता है, thermal broadening का है, जिसको हम Doppler broadening बोलते हैं, अब देखो, यह formula तो होता है, दूसरे term में भी है, ठीक है, उस चीज को आप theory में देख सकते हैं, लेकिन हम basically इसी formula को इस्तमाल करते हैं, क्योंकि हमें न और कुछ नहीं दे रखा, temperature दे रखा है, और hydrogen दे रखा है, तो hydrogen का temperature लिख लेंगे, hydrogen का molecular mass लिख लेंगे, और हमें कुछ चाहिए भी नहीं है, ठीक है, तो हमारे पास देखो, galaxy का case क्या आएगा, galaxy के case में क्या लिखेंगे, 7.16 into 10 to the power minus 7 mu node, ठीक है, अब mu node क्या है, क्या, frequency है, कुन से है, lyman alpha line है, ठीक है, और lyman alpha line हम भली बात ही जानते हैं, कब निकलती है, lyman line जब निकलती है, जब n is equal to 1 में transition होता है, कहा, n is equal to 2 से, समझ मैं, या n is equal to 3 से, ठीक है, लेकिन वो alpha पूछ रहा है, ना, तो alpha का मदलब होगा यह, और beta होता है, तो 3 से 1 में transition होता है, यह हमारे पास दे रखा है, तो यह जो line है, इसका, इसका जो transition है, इसकी frequency कितनी ले ली, हमने mu node ले ली, समझ मैं, temperature कितना दे रखा है, galaxy के, किसमे 10 to the power 6 Kelvin ही दे रखा है, और molecular mass कितना होता है, 1 gram पर mole होता है, hydrogen का, ठीक है, समझ मैं, अब हमने यह क्या ले लिया, intergalactic ले लिया, ठीक है, आप देखो, 7.16 into 10 to the power minus 7, mu node देखो, intergalactic के इसमें भी वही frequency लेनी है, क्योंकि उसने liman alpha line की बात कर रहा है, ठीक है, इसमें लेकिन temperature के intergalactic इसमें 10 to the power 4, hydrogen ही है, वहाँ भी, तो 1 gram होत, अब देखो, कितना असान है, सारी चीज़े कट गई, हमारे पास कितना बचा, 10 to the power 6, अपोन में 10 to the power 4, यह हम इसको क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं, इसको 100, यह नि हमारे पास answer कितना आगा 10, तो देखो, कितना जादा आसान अकोशन है, ठीक है, तो galaxy to intergalactic, जो thermal burning का रेशियो है, galaxy to intergalactic, जो thermal burning का रेशियो है, हमारे पास हो कितना आगा 10, तो answer number कितना हो गया हमारे पास, ठीक है, तो मिलते हैं, अंगले कोशन में तब तक पढ़ते रहिए,